हेल्थ से जुड़ी सभी समस्याओं का समाधान पाने के लिए सब्सक्राइब कीजिए Healthy Health यूट्यूब चैनल को और दबाइए इस घंटे को ताकि आप तक पहुंच सके हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले।
शरीर में कोई रोग होने पर हमें से ज्यादातर लोग एलोपैथी की तरफ भागते हैं, जबकि एलोपैथी के अलावा भी ऐसे कई चिकित्सा पद्धतियां मौजूद हैं जिनसे पुराने और असाध्य रोगों को ठीक किया जा सकता है। ऐसी ही एक चिकित्सा पद्धति है चुंबकीय पद्धति यानी मैग्नेटिक थेरेपी। इस चिकित्सा पद्धति द्वारा आजकल विदेशों में कई बड़े रोगों को आसानी से ठीक किया जा रहा है। अगर आपको कमर दर्द या ब्लड प्रेशर की शिकायत है तो मैग्नेट थैरेपी द्वारा इसे आसानी से ठीक किया जा सकता है। इस विधि से इलाज करने पर आपको किसी भी तरह की दवा लेने की जरूरत नहीं है, केवल चुंबक की शक्ति से ही आपका रोग ठीक हो जाता है। आइए आपको बताते हैं क्या है मैग्नेट थैरेपी और कैसे कर सकते हैं आप इसके द्वारा अपना इलाज। चुंबक कैसे करता है इलाज? दरअसल चुंबक में एक तरह की शक्ति होती है जिसे चुंबकीय शक्ति कहते हैं। आपको जानकर हैरानी होगी कि हमारा जीवन और हमारी पृथ्वी का जीवन सब कुछ इसी चुंबकीय शक्ति से संचालित होता है। हमारे खून में आयरन यानी लोहा पाया जाता है जो चुंबक के द्वारा आकर्षित होता है, इसलिए चुंबक के द्वारा रोगों का इलाज संभव है। अगर हम चुंबकीय चिकित्सा पद्धति के आधार पर आपके शरीर को बांटें तो खड़े होने पर आपके सिर का हिस्सा उत्तरी ध्रुव होगा और पैर का हिस्सा दक्षिणी ध्रुव। लेटने पर शरीर का दाहिना हिस्सा उत्तरी ध्रुव होगा और बायां हिस्सा दक्षिणी ध्रुव, जबकि बैठने पर आपके आगे का हिस्सा उत्तरी ध्रुव होगा और पीछे का हिस्सा दक्षिणी ध्रुव। प्रकृति में जबरदस्त चुंबकीय शक्ति होती है और इसका प्रभाव हमारे शरीर पर भी पड़ता है। इसीलिए पहले के जमाने में खाने पीने, उठने बैठने और सोने के लिए अलग अलग दिशाओं का निर्धारण किया गया था। आज जब हम इस चिकित्सा पद्धति को भूल गए हैं, तब पश्चिम में मैग्नेट थैरेपी के द्वारा कई बड़े रोगों का इलाज किया जा रहा है। चुंबकीय पद्धति से कमर दर्द का इलाज। अगर आपके कमर के ऊपरी या निचले हिस्से में दर्द है तो चुंबक द्वारा इसका इलाज कर सकते हैं। ऊपरी भाग में दर्द होने पर आप चुंबक का उत्तरी ध्रुव लगाएं और कमर के निचले हिस्से में दर्द होने पर आप चुंबक का दक्षिणी ध्रुव लगाएं। अगर दर्द कमर के अलग अलग हिस्से में हो रहा है तो दाहिनी तरफ के दर्द के लिए उत्तरी ध्रुव लगाएं और बाईं तरफ के दर्द के लिए दक्षिणी ध्रुव लगाएं। चुंबकीय पद्धति से High Blood Pressure का इलाज। High Blood Pressure की समस्या को भी आप चुंबकीय विधि से आसानी से ठीक कर सकते हैं। इसके लिए हाई पावर वाले चुंबक को पाँच से छह मिनट तक अपनी हथेलियों पर रखना चाहिए। अगर हाई पावर चुंबक उपलब्ध नहीं है तो मीडियम पावर के चुंबक को 10 मिनट तक दोनों हाथों पर रख सकते हैं। इसके अलावा अगर परेशानी बहुत ज्यादा है तो चुंबक का बाजूबंद बनाकर उसे रोज एक घंटे के लिए पहने। High blood pressure के लिए उत्तरी ध्रुव का प्रयोग ज्यादा ठीक रहता है क्योंकि इसकी तासीर ठंडी होती है। ध्यान रहे अंगों के हिसाब से किस हाथ में चुंबक का कौन सा ध्रुव रखना है, इसकी जानकारी ऊपर बताई गई है, उसी अनुसार चुंबक को हथेलियों में रखें। चुंबकीय पद्धति से Low Blood Pressure का इलाज। अगर आप Low Blood Pressure की समस्या से जूझ रहे हैं तो इसका इलाज भी चुंबक के द्वारा कर सकते हैं।
इसके लिए अपनी दोनों हथेलियों पर उनकी दिशा के अनुसार हाई पावर के चुंबकों को 15 से 20 मिनट तक रखें या बाजूबंद बनाकर एक घंटे के लिए बांधें। Low ब्लड प्रेशर के लिए दक्षिणी ध्रुव का प्रयोग ज्यादा ठीक रहता है क्योंकि इसकी तासीर गर्म होती है। चुंबकीय चिकित्सा में बरतें ये सावधानियां। चुंबकीय चिकित्सा के समय लकड़ी की कुर्सी या तख्त का इस्तेमाल करते हैं तो अच्छे परिणाम मिलते हैं। चुंबकीय चिकित्सा के लिए सुबह खाली पेट का समय सबसे सही होता है, लेकिन इसे करने के आधे घंटे बाद तक ठंडी चीजें जैसे आइसक्रीम, फ्रिज का पानी आदि का सेवन न करें। खाना खाने के तुरंत बाद चुंबकीय चिकित्सा का प्रयोग नहीं करना चाहिए। अगर इस चिकित्सा द्वारा आपको कोई परेशानी महसूस होती है तो इसे तुरंत बंद कर दें और चिकित्सक से संपर्क करें, क्योंकि संभव है आपने चुंबकों का ध्रुव गलत चुना हो या आपको शरीर की परेशानी का ठीक ठीक कारण न पता हो।